अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं भी अच्छी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आ, हम बनाने वाले हैं Dorayaki Dora cake. Dora cake बनाने के लिए मैंने एक बोल में दो अंडे लिए हैं। अंडे डालने से Dora cake हमारा सॉफ्ट बनेगा और बहुत अच्छा कलर आएगा उस पर। और ये आधे कप से कम मैंने पाउडर शुगर ली है। अगर आप एगलेस बनाना चाहते हैं तो एगलेस भी बना सकते हैं। वन टीस्पून इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे। वन टीस्पून वनीला एसेंस डालेंगे और वन टीस्पून आप इसमें हनी भी डाल सकते हैं, बट मैंने नहीं डाला है। अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं। इनको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। मिक्स कर लिया है मैंने इनको। अब इसमें मैदा डालेंगे। एक कप मैंने मैदा लिया है। मैदे को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमारे अंडे के बैटर में। अभी हम इसमें मिल्क ऐड नहीं करेंगे, पहले हम इसको मिक्स कर लेंगे। अगर हमें लगा कि मिल्क डालने की ज़रूरत है तो हम इसमें मिल्क डालेंगे। तो ये देखिए, ये अभी बहुत ठीक है। इसमें हमें दूध डालना पड़ेगा क्योंकि हमें ऐसी कंसिस्टेंसी नहीं चाहिए। तो मैंने आधा कप दूध लिया है, थोड़ा-थोड़ा करके मैं इसमें डालते जाऊंगी। तो ये देखिए, इस तरीके की कंसिस्टेंसी चाहिए, बहता हुआ होना चाहिए हमारा बैटर कि जब हम इसको पैन में डालें तो वो खुद ही राउंड शेप में आ जाए। तो आधा कप मैंने दूध लिया था, उसमें से इतना बच गया है। अब हम इसको दस मिनट के लिए साइड में रखेंगे और फिर बनाने चलते हैं। ये मैंने स्पून ले लिया है, आप कोई भी एक ही साइज़ रखिए ताकि आपके सभी Dora cake एक साइज़ के बने। तो पैन को मैंने लो फ्लेम पर गरम किया है, हल्का सा गरम किया है, ज़्यादा गरम नहीं करना है। और इस स्पून से सेंटर में आपको बैटर को डालना है, वो खुद ही राउंड शेप में आ जाएगा। तो वन एंड हाफ चम्मच मैंने इसमें डाला है बैटर। ये देखिए, सेंटर में डालिएगा, वो खुद ही राउंड शेप में आ जाएगा। और फ्लेम आपको लो ही रखना है।
तो कितने अच्छे से शेप में आ चुका है ये। लो फ्लेम पर हम इसको पकने देंगे, पाँच मिनट लगेंगे इसको पकने के लिए। तो ये देखिए बबल्स आने शुरू हो गए हैं। इस तरीके से बबल्स आ जाते हैं और ये अपनी साइडों को भी छोड़ देता है। पाँच मिनट का वक्त लगता है। अब इसको हम पलट देंगे इसकी साइड को, ये देखिए, और एक मिनट के लिए बस हल्का सा इसको पकने देंगे दूसरी साइड पर, ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हमारा Dora cake बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे डिश में। तो एक दूसरा वाला भी मैं आपको इसी तरह से बनाकर बताती हूँ। तो दूसरा वाला भी मैंने one and half table spoon, थोड़े नहीं सॉरी थोड़ा बड़ा है मेरा स्पून। तो ये सेकंड वाले को भी हम लो फ्लेम पर पकने देंगे। इसमें भी बबल्स आ चुके हैं, देखिए पक चुका है। अब एक मिनट के लिए इस साइड पर पकाएंगे और सभी Dora cake हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे। बहुत ही इजी है इसको बनाना। तो हमारे सारे Dora cake बनकर रेडी है। इसको मैंने अच्छी तरह से ठंडा कर लिया है। ठंडा करने के बाद ही आप इसमें चॉकलेट स्प्रेड कीजिए, वरना आपकी चॉकलेट बह जाएगी इसमें से। ये मैंने मिल्क चॉकलेट लिया है, इसको मैंने डबल बॉयलर में मेल्ट कर लिया है। आप चाहे तो हेज़लनट चॉकलेट का यूज़ कीजिए या फिर कोई भी चॉकलेट स्प्रेड ले लीजिए जो आपको पसंद है। तो ये मैंने दो ले लिए हैं Dora cake, उस पर हम हमारी चॉकलेट को स्प्रेड कर देंगे। आप चाहे तो इसमें आलमंड भी क्रश करके डाल सकते हैं या चोको चिप्स डाल सकते हैं, जैसा आपको खाना पसंद है आप वो चीज़ें इसमें ऐड कर सकते हैं। बच्चों को तो काफ़ी पसंद होती है ये सब, तो अपने बच्चों को बनाकर खिलाइए और ख़ुद भी खाइए, और बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो इस तरीके से हम इसको फैला लेंगे, किनारों को छोड़ देंगे, किनारों पर नहीं लगाना है। और दूसरा वाला Dora cake इसके ऊपर हमें रख देना है और हल्के हाथों से हमें इसकी किनारियों को प्रेस कर देना है। हल्के हाथों से कीजिएगा वरना टूट जाएगा क्योंकि ये सॉफ्ट होता है। ये देखिए हमें पूरा चिपकाना नहीं है, बस हल्का सा प्रेस कर देना है। ये चॉकलेट हमने जो इस पर डाली है वो उसी की हेल्प से आपस में चिपक जाएंगे। तो सेकंड वाला भी इसी तरीके से हम स्प्रेड कर देंगे चॉकलेट को।
और हल्के से हमें प्रेस कर देना है किनारियों को। तो हमारे Dora cake बनकर रेडी है। इतने बैटर में हमारे दो Dora cake बनकर रेडी हुए हैं। मैंने बड़े साइज़ के बनाए हैं, आप चाहें तो छोटे-छोटे साइज़ के भी बना सकते हैं। तो इसको मैं थोड़ा सा साइड में रख दूँगी दस मिनट के लिए ताकि चॉकलेट सेट हो जाए। ये देखिए चॉकलेट सेट हो चुकी है। अब हम इसको कट कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी और चॉकलेटी हमारे Dora cakes बनकर रेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और मेरे चैनल Food with Afiya को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बेल आइकन को दबाने से मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ सबसे पहले आपको देखने मिलेंगी। अल्लाह हाफिज़।